Hello kids, मैं शबीना और मैं आज फिर लेकर आई हूँ आपके लिए एक शिक्षाप्रद कहानी। आज की कहानी आपको ये सिखाएगी कि कितनी ही विपरीत परिस्थितियाँ हो, आपको उसका सामना धैर्य के साथ करना है। एक जंगल में एक शेर रहता था। उस जंगल के जानवरों की खास बात ये थी कि वो कभी भी एकजुट होकर नहीं रहते थे, वो आपस में लड़ाई झगड़ा करते रहते थे। वहीं पर शेर ने इस चीज़ का फ़ायदा उठाया। वो क्या करने लगा, अपनी गुफा में आराम से रहने लगा और उसने जंगल के जानवरों से कहा कि सब लोग बारी बारी से आओ और मैं शिकार करना छोड़ दूंगा और आप लोगों को शिकार जो भी आप भेजोगे मैं उसे खाकर रहूंगा। जंगल के जानवरों में चूंकि एकता तो थी नहीं, तो उन्होंने क्या सोचा कि बारी बारी एक जानवर को भेजा जाए ताकि हम शेर से बचे रहेंगे। एक दिन एक खरगोश की बारी आई। उन्होंने खरगोश से कहा कि आज आपकी बारी है और आपको शेर के पास जाना है, आज आपका शिकार होगा। खरगोश के परिवार के लोग रोए, गिड़गिड़ाए, खरगोश छोटा सा है, खरगोश प्यारा सा जानवर है, इससे शेर की भूख नहीं मिटेगी। पर सब जानवर नहीं माने, सबने खरगोश को गुफा के पास छोड़ दिया। खरगोश ने सोचा, जब मैं मर ही रहा हूँ तो मैं घबरा कर डर कर क्यों मरूं, क्यों ना मैं शेर का सामना करूं। उसने धैर्य से सोचा और उसे एक उपाय सूझा। वो चुपचाप अंदर चला गया। जंगल के जानवर अपने जंगल की तरफ चले गए। वो शेर के पास पहुंचा खरगोश और उसने कहा, महाराज मैं आपके पास आज आया हूँ, आप मेरा शिकार करके अपनी भूख मिटा सकते हैं। शेर बड़ा खुश हुआ। उसने कहा, पर आप पहले खरगोश ऐसे जानवर हो जो मेरे सामने इतना बोल पा रहे हो, नहीं तो दूसरे जानवर तो बोल नहीं पाते थे। आखिर ये बात तुम मुझसे क्यों कह रहे हो? खरगोश ने कहा, आज मैं आज आपका आखिरी शिकार हूँ। शेर ने पूछा, ऐसा क्यों? खरगोश ने कहा, आज मैं आपका आखिरी शिकार इसलिए हूँ क्योंकि जंगल में एक और शेर आ गया है और अब वो शेर सारे जंगल के जानवरों का शिकार करेगा और आपका भी शिकार करेगा, अब आपको उसका सामना करना पड़ेगा। शेर ने सोचा, मेरे रहते वो कौन सा शेर है जो दूसरा जंगल में आ गया है। उसने खरगोश से कहा कि तुम मुझे उस शेर से मिलाओ। खरगोश ने कहा, एक ही शर्त पे मैं आपको उससे मिला सकता हूँ, अगर आप मेरी जान बख्श दे। शेर ने कहा, ठीक है, आपको जीवन दान दिया। अब खरगोश आगे आगे और शेर पीछे पीछे। बाहर कुछ लोगों जन जानवरों ने देखा, बंदरों ने देखा, चिड़िया ने देखा, सब लोग पीछे पीछे चलने लगे। सबको बड़ा आश्चर्य हो रहा था कि आज ये क्या हो गया कि खरगोश आगे जा रहा है और शेर पीछे पीछे जा रहा है।
एक कुएं के पास जाकर खरगोश रुक गया और उसने शेर से कहा, महाराज आप इस कुएं में झांकिए, जो आपका प्रतिद्वंदी है, जो दूसरा शेर आया है, जो राजा बनना चाहता है जंगल का, वो इस कुएं के अंदर बैठा है। शेर ने कुएं में झांका। कुएं में गहरा पानी था। पानी में शेर को अपनी परछाई दिखाई दी। शेर को गुस्सा आया। शेर को गुस्सा इसलिए आया क्योंकि उसके दिमाग में तो यही चल रहा था कि मेरा कोई प्रतिद्वंदी है, वो राजा बनना चाहता है और वो मुझे मार डालेगा। खरगोश शांति से खड़ा रहा। शेर ने कुएं में जैसे ही देखा अपनी परछाई को, उसने कुएं में छलांग लगा दी। शेर कुएं में गिर के मर गया और सारे जंगल के जानवर बड़े खुश हुए। अब उनको कोई शिकार करने वाला नहीं था। वो अपना जीवन खुशी खुशी जीने लगे। आज अगर खरगोश अपने बुद्धि बल का उपयोग नहीं करता तो वो शेर प्रतिदिन एक जानवर को निगल जाया करता। इसलिए आप लोग भी विपरीत परिस्थितियों में बिना घबराए हमेशा धैर्य के साथ अपने सूझबूझ का परिचय दें और हर मुसीबत का सामना करें। मैं फिर हाजिर होती हूँ एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। नमस्कार।